America Iran के बीच युद्ध जैसे हालात बनते जा रहे हैं। कई देशों ने दोनों देशों से शांति बनाए रखने की अपील की है। इसके बाद भी भारतीय समयानुसार गुरुवार देर रात ईरान ने इराक में अमेरिकी सैन्य बेस के पास कई रॉकेट दागे। इससे अमेरिकी एयरबेस में भगदड़ मच गई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इराक के उत्तरी सलाउद्दीन प्रांत के दुजेल जिले के फादलान इलाके में ये रॉकेट दागे गए। ये एरिया ब्लॉड एयरबेस के निकट है, जहां अमेरिकी सेनाओं की मौजूदगी है। सूत्रों के मुताबिक ये रॉकेट कहां से आकर गिरा, इस बारे में अभी सूचना नहीं है। किसी के हताहत होने की कोई सूचना नहीं है। दुजेल उत्तरी बगदाद से 50 किलोमीटर दूर है। बलाड बेस उत्तरी बगदाद से 80 किलोमीटर दूर है। इसी बीच अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट कर कहा कि हम America के दुश्मनों को माफ़ नहीं करेंगे। अमेरिकी लोगों की रक्षा के लिए हम नहीं हिचकेंगे। चरमपंथी इस्लामिक आतंकवाद को हराने के लिए अथक काम करते रहेंगे। दरअसल ईरान के जनरल कमांडर कासिम सुलेमानी की मौत के बाद दोनों देशों के रिश्ते खतरनाक हो गए। इसके बाद ईरान ने America एयरबेस और दूतावास पर जबरदस्त हमले किए, जिसमें 100 से अधिक अमेरिकी सैनिक मारे गए हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.